नमस्कार विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम हिंदी व्याकरण के विकारी शब्द सर्वनाम के बारे में अध्ययन करेंगे। पिछली कक्षा में सर्वनाम किसे कहते हैं, अर्थात सर्वनाम की परिभाषा तथा उसके छह भेद में से दो पुरुषवाचक सर्वनाम व निश्चयवाचक सर्वनाम के बारे में अध्ययन किया था। आइए अब सर्वनाम के बाकी चार भेद के बारे में अध्ययन करते हैं। सर्वनाम का तीसरा प्रकार है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जैसा कि नाम से ही विदित है, अनिश्चय यानी कि जहाँ व्यक्ति या वस्तु की निश्चितता न हो वहाँ अनिश्चयवाचक सर्वनाम होता है। जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध न हो उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। इस प्रकार के वाक्यों में कोई, कुछ आदि सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है। जैसे ऐसा न हो कि कोई आ जाए। प्रश्नवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द सवाल या प्रश्न पूछने के लिए प्रयुक्त होते हैं उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। इस प्रकार के वाक्यों में कौन, क्या, किसने, कब आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। जैसे टोकरी में क्या रखा है, बाहर कौन है आदि। संबंधवाचक सर्वनाम। एक सर्वनाम का संबंध दूसरे सर्वनाम से जोड़ने वाले शब्द संबंधवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। अर्थात इसमें एक सर्वनाम शब्द है वो दूसरे सर्वनाम शब्द से संबंधित होगा। जैसे जो करेगा सो भरेगा या जैसी करनी वैसी भरनी आदि। निजवाचक सर्वनाम। निज का अर्थ होता है अपना और वाचक का अर्थ होता है बोध, अर्थात ज्ञान कराने वाला, यानी कि अपनेपन का जहाँ बोध होता है वहाँ निजवाचक सर्वनाम होता है। सर्वनाम शब्दों का प्रयोग कर्ता के साथ अपनेपन का ज्ञान कराने के लिए किया जाए उन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। इस प्रकार के वाक्यों में अपने आप, निजी, खुद आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि यह कार्य मैं अपने आप कर लूँगी। सर्वनाम में लिंग का प्रयोग। सर्वनाम शब्द के रूपों में लिंग के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता। सर्वनाम शब्द स्त्री पुरुष दोनों के लिए एक ही रूप में प्रयुक्त होता है। सर्वनाम शब्द का लिंग उसके साथ प्रयुक्त क्रिया से जाना जाता है या उस शब्द से जाना जाता है जिसके स्थान पर उसका प्रयोग हुआ हो।
जैसे राम परिश्रम करता है, वह प्रथम आएगा। सीता परिश्रम करती है, वह प्रथम आएगी। यहाँ राम के लिए भी वह है और सीता के लिए भी वह है, लेकिन यहाँ क्रिया आएगा और आएगी, अर्थात क्रिया क्रिया के माध्यम से पता लगाया जा सकता है कि आएगा पुल्लिंग के लिए है, यानी कि यहाँ पुल्लिंग सर्वनाम है, और आएगी यानी कि यह यहाँ पर वह सर्वनाम शब्द है वो स्त्रीलिंग है। आज की कक्षा में इतना ही, धन्यवाद।